प purity Road दर्फ जा रहा था उथर से इदर से पानीपती तरफ आ तो यहां जस्ड नीचे से इमें करना है और सबीशी फेस्टिवलों में लगे हुए हैं कशिड थी वेहनों में पास जा रहे हैं वाज यह के पास जा रहे हैं belong यहां से पहले भी आँ तब मैं ब्लोग नहीं बना रहा था वहा की लड़की की साथी थी तब तो आपको रास्ते में अगर देखो गिना तो बहुत गेवर के वह लगे हुए होंगे यह देखो देशी गेवर ऐसे कर के बहुत लगा हुआ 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 और यह देखो भाई मज़े गाओं के मज़े तो यह आना रहे थे और दान का सीजन अभी आपको पताईए लास्त में जब चल गया था अभी तो देखो कि किना अच्छे से हो गई है फसल अभी महादेव जी की सिवरातरी गई है लास्त दो जिन पहले और अभी बारिस हुई कि अपकी बार बारिस ज्यादा है नहीं देखो आगे कैसी होगी जब तक बारिस नहीं होती है ना उस्टार्टिक में तो भाई जो दांगी खेती है चाहुल की खेती है उसमें सभी किसानों की बहुत जोर लग जाता है क्योंकि क्यूगल वगरा चलते हैं फिर नहर का पानी भी कम पड़ता है सची बताऊं तो लाक्स एयर तो ऐसी वारिस होगी थी भाई आद बहुत तो फसले खराब होगी थी और पानी खड़ा हो गया था हर जग है तो देखो एक किसान की लाइफ है ना बहुत संग्रोस से जुड़ी हुई है मगर कोई उस चीज को समस्ता नहीं कि दीरे महंगाई तो आरे हैं जो महंगाई की मार पड़री हैं फिर यह तो और ज्यादा पड़ने लग दिया है 295 में नहींन करना है और सभाय कैसे अपना लाइफ का उज़ियो ज़जारा करें वह तो पूरी लाइफ ज़िरो यह को गाहना नहीं करपाते हैं मिरे देख ल यह ना मेरी को साप की भी नहीं बजी होगी साप के उपर भी पुंगी नहीं इतनी बजी होगी इतनी मेरी बजी है अपनी दन्नों को देख लो भाई कितनी पुरानी है सेकेंड ली थी और इसी को मैं चला रहा हूं अभी तक अब जेसी कोज क्यों पुंगी वजी में अपने उसी नहीं पाया भाई बड़े लड़के की ना यही मैंने अपना-पना नी बोतों का देख रहा है अधो चाहिए अज पर चलो बता भी दूं कि मैं अभी अपनी फिलिंग शेयर कर रहा हूं यूटूब के उपर तो सारी फिलिंग के शेयर करूंगा मैं पुछ हीडन नहीं रख रहा भाई बहुत हीडन रखते हैं अगर ज्यादा यह चैंचे पैपर भी नहीं कर रहा है अपनी कमाई सारा सब कुछ से अपने परिवार में लगा देता और लास में भाई देखो फैमिली के पैरेंस देखो सब बुरा बला उसी को बोलते हैं तुने किया ही क्या है तो उस टैम इतना बुरा लगता है क्योंकि वो फेज मेरे अंदर से जा चुका है और उससे भी समस्दारी से जियो घर के बड़े लड़के या जो भी समस्दार है अकेला यह नहीं के खेला बड़े लड़के पर मैंने टैग मार लगा दिया बहुत जगए ऐसा भी है मगर मैंने 5-10% मुश्किल से देखा है कि छोटा लड़का परेशान हुआ या बीच वाला परेशान ह भी होता है जब बड़े वाला रिस्पोंसिबल नहीं होता है या कुछ प्रोब्लम होती है उसको अदरवाइस तो बड़े वाला बहुत जेलता है बाट इस चीज को छोड़ अलीविट ज्यादा टेंशनों में नहीं जाना चाहिए और सची बता हूं लाइफ के इस दोर में जाफासा मिल रहा है मेरे को सची बता हूं जितना घूम रहा हूं मैंना मैंने सबसे लंबी राइड अभी बाइक के ऊपर की है खाटू साम की जो भी लास कुछ दिन पहले की थी भाई कितना रिलेक्स फिल हुआ है मैं बता नहीं सकता और दूसरा लाइफ में कभी मैं गया यह अब की बार तो वह अगर नहीं कर पा रहा है अगर अब नहीं तो कभी नहीं तो दीरे देश को काम तो करना पड़ेगा काम तो बिल्कुल करना पड़ेगा लोग भी स्टार्ट किया है इसलिए स्टार्ट किया है कि चलो यहां से अच्छा-सा इंकम भी स्टार्ट हो जा बाकी की जो बची लाइव है उसको जी पाएंगे भूम पाएंगे कुछ और काम भी स्टार्ट करेंगे अकेला गूमने से भी नहीं चलेगा मगर लाइव में ना मैं चाहता हूँ छे महीने में से यार कम से कम 25 तीज दिन तो ऐसे निकले जिसको मैं खुद जी पाऊंग अब तो क्या है कोई ना कोई बच्पन था तो भई पढ़ना है पढ़ना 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 भई पैसे नहीं है पैसे नहीं गर में यह वह और भई थोड़ा सा और बड़ा हुआ तो भई सब सारी स्पॉंसवेल्टी तेरे को समाल नहीं है यह करना है वह करना है यह है तेरे बस भापा जी मिस्तरी थे, राज मिस्तरी उनके साथ गया हूं, अकेला मैंने इतना जेला है मैं यहाया है जेला कुछ निहींतरी है कोई कुछ निहीं है, कूज की में जमेन से उठ्के में ज्यादा उपर तो आया नहीं वही वह मगर आया ही नहीं वह तरीके से अब को पता हिए धन्यों देखो फुरानी है मैं इसका भी पूरा काम नहीं करवा पाता है और चीजे भी नहीं करवा पाता कमाई है मैंने कमाया है मगर सब घर पे लगा दिया और उसका कोई result मेरे को मिला नहीं ना तो relation के घरवालों के relation मेरे लिए एच्छे हुए है या कुछ भी हुआ है ईज आप बोले कि यह क्यों बता रहा है क्यों बता रहा इतना क्यों बता रहा है मैं इस इतना बता रहा हूं के भाई मेरे अज़े से बहुत इनसान है मैं पर्टिकलर बड़े लड़के को नहीं बोलना है इसको भी बोलना हूं जो कमाते कमाते लाइफ जिसकी जा रही है जी नहीं पा रहे हैं भाई लाइफ में से कुछ थोड़ा बत पल निकालो, दो चार दिन निकालो, खही घूम के आओ, भूले नाथ के अच्छे मंदिरों में जाओ, कही भी जाओ, आस पास घूम के आओ, कही भी घूम के आओ, जो ज्यादा डेपरेशन में हो जाते हैं, या किसान हो जाते हैं, परसेंट करता हूं दो लाग परसेंट दस लाग परसेंट बोलता हूं कि अपके ब्रेंच तीर देरे निकल जाएगी जब हमाई आजाते हैं आचलों सोचते हैं भई कुछ गलत करते गलत मत करो वह जो गलती सोच रहे हो तो जी लो जीना कैसे घर पे रहके या उसी प्रोब्लम में रहके तो नीजी पाऊगे, निकल जाओ, भई साधू संत ही है, कोई अपनी उससे हुआ है, कोई इच्छा से हुआ है, किसी का मन हो गया, कैसी भी करके हुए है, मगर हुए है ना, कोई प्रेशान हो के भी बस सब कुछ कि अपनी आपके उपर आप क्या चाहरे हो, आप कैसे जीना चाहते हो, भी मैं तो अब लाइफ के इतने, मुने बादे से ज्यादा जिन्दीगी जात हुए है, अब इस चीज को समझा, अगर आप मेरे से छोटे हो, तो देखो लाइफ को प्यॉर्टी दो, काँ अब